दूर्ग जिले में लगाता है नश्य के खिलाफ जो कारवाई है वो चल रही है पिछले दिनों भी हम लोगों ने गांजे की कारवाई की थी और इसी संदर में थाना वैशाली नगर में सुचना मिली कि एक महिला जो है वो ब्राउन शुगर बेचने का कारे कर रही है सुचना मिलने पर धाना प्रभारी CSP ने अपनी टीम बिना करके वहाँ पर दविश दी दविश देने पर जो महिला है नोतन सिंग वो अपने घर के अंदर में जो ब्राउन शुगर है वो बेचते हुए उसका सेल करते हुए पकड़ी गई उनसे आगे पूश्टाश करने पर हुए बताया कि उसका जो पती है दलबीर सिंग जो पंजाब का निवासी है वो पंजाब से लगातार आना जाना करता है और ब्राउन शुगर का जो खे पर वही लेकर आता है सुचना मिलने पर ततकाल उसके पती को भी गिरिफ्तार किया गया और पती को गिरिफ्तार करने के बाद जब टूटल जो ब्राउन शुगर की क्वांटिटी है वो तौला गया तो लगबग 147 ग्राम ब्राउन शुगर हमको ब्रामद हुआ है इसकी मार्केट में वैल्यू साथ लाग चालीस हजार रुपए के आसपास की है और इन कितने दिनों से ये महिला इस कालबारत नहीं है इसको देता था फिर पंजाब चला जागा तो लगबग ताइम पिरिट तो मुझे पता नहीं कब से कर रही है काफी पहले से लिंग कर रही है छे मेने से लगबग 6 मेने से ये ये धनदा कर रही थे देखे पुलिस कारवाही करती है उसके बाद हम लोग नइक कारवाही के लिए कोड में दे देतो है कोड में जमानत देना उनके विश्यशादीकार है इक बार जब ओंजब जमानत दे देते हैं फिर ये वापस आते है अब उसके बाद इनको शायद जेल का डर निकल जाता होगा या जो भी होता होगा दुबारा करते हैं जब दुबारा करते हैं हम फिर दुबारा इनको पकड़ने का प्रयास करते हैं NDPC कारवाई में इंपोर्टन है कि जबती उनके पास से होना चाहिए क्योंकि अब यह लोग कैप पिशेवर हो जाते हैं तो कई बार ऐसा भी होता है कि हम इनके उपर निगाह रखे रहते लेगनी कहीं और से सप्लाई का काम चालू कर देते देखिए हम लोगों के जिले में अभी ये एक समस्या है कि इतना बड़ा इलाका है तो हर जगा पे आप पुलिस कर्मी तैनात नहीं कर पाएंगे क्योंकि बलकी भी थोड़ी सी परिशानी रहती है अलग अलग बंदोबस्त और वैस्ता में ड्यूटी लगी रहती तो एक- सबी थाना प्रभारियों को ये निदेशित किया गया है कि जो भी इस तरीके के स्पॉर्ट्स है थानों में जहां-जहां पर शाम के समय रात के समय या तो इकठे हो करके इस तरीक पी जतिवेदी करते हैं अड़ेबादी करते हैं तो वहाँ पर विशेश अभियान चला करके पेट्रोलिंग की जाए प्रियास करे जाए कि इन इलाकों में उनकी आमधर नहु व समय ने बताए कई बार थोड़ा सा हम लोग काफी सारे अलग-अलग ड्यूटीज में भी हमारा ये रहता है एंगेजमेंट रहता है तो रेगुलर्ली ये कारे हो नहीं पाता है लेकिन प्रयास यह रहा है कि लगाता करवाई करें ताकि इस तरह की जो जमावड़ा है उस तरह करें आज भी मॉर्डिंग में जो हम लोगों ने तालपुरी में कारवाई की है वो कहीं न कहीं है संदेश देने के लिए कि कहीं पर भी कुछ अवयत टाइपी गतिविद्य अगर चल रही हो तो पुलिस गिराबंदी करके उस पर करवाई करेंगी आज लोग तो बोल रहे ह तो इसे एक संदिक गतिविदी के लिए नहीं थी वह एक जनरल कोडरेंट सर्च का हम लोग उने प्लैन किया था जो जो ऐसे इलाके हैं जहां पर पहले रिकॉर्ड रहा है कि जहां से आर मतलब थोड़ा सा इस्ट्रब्रेंस रहा है जहां पर जहां पर अवायत गतिविद् जैसे यह वाला जीह वाली जो करवाई है इसमें जो सोर्स है वह पंजाब से हमको पता चला बिद धक genuine हम लोग नाखपूर के तरफ के का सोर्स रहता था नाखपूर वाले चेनिक ब्रेक करने में यह काफिफी तक सफ़लता मिली है काफि सारी करवाई पहले भी हुई है उस रेल्वेय पुलिस इसका जवाब बहतर दे पाएगी कि क्या मगू है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जब इतने बड़ी संख्या में लोग ट्रैवल करते हैं ट्रेन में एक एक वेक्टी के चेकिंग करना थोड़ा सम्पव नहीं होता चुटे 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 कॉंटीस को पूडिया में बना ले आता था श्रण करें यहां बहुत को बाट से प्राइए को चुक्ता पूड़ा नहीं कर रही है करें कि बिल्कुल आपके बात सही है कई बार साहिए बिया भी इस लिए कि पुलिस के ऊपस्येख सके मनन बेक तरीके से वो लोगों को आगा करती है कि पुलिस यहाँ गोंग रही है कई बार उसका negative impact हो जाता है कि जो अपरादी है वो भागी आते हैं उसके वासंग करके जहां तक जमावडे की बात है तो जमावडे में अगर कोई ऐसे spot है जहां लोग बैठ करके अगरे शराब पी रहे है तो प्रयास ही रहता है कि वो इलका जो है वहाँ पे आम जनों को दिक्कत नहों और उनको रधानी कारवाई हं के खिलाफ करते बहुरते हैं तो इनके टार्गेट क्लाइंट कौन थे जो ट्रेंड वी देखा जा रहा है थोड़ा युवाओं में इस चीज की खपत हो रही है तो इनके भी जो मेजर जो क्लाइंट से वो युवावर से बिलॉंग करते हैं वसे तो अधरवाइस और भी क्लाइंट सो सकते हैं लेकिन मिज क्लाइंट के बारे में इन्होंने हमको मतलब स्प्रेसिफिक जानकारी इनको भी नहीं है कि कौन-कौन क्लाइंट से जो इनको जानता है कि इस तरीके का काम करते हैं तो वो अपने से आ करके ले कर जाते हैं कि प्रोफाइलिंग नहीं कर बाई लेकिन युवावर्ग के नहीं हम लोगोंने प्रयास नहीं किया अपने से लेने का इनके पीछे किसी और कहां जो सबसाइब जाए जाए जिस इंडिकेट यह मांकिया जैसे लिए जाए जा रहे हैं जैसे 147 ग्राम का कीमत लगभग मार्केट में हम लोग 7,4,000 आख रहे हैं तो उसे सबसे आप एक खूडिया में उगर 1 ग्राम है तो आप समझ लो कि इतना नेट्स करना है जो जो है अलग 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 यह लाता था इतने दिन में आईगा और इतना ही कॉंट्टी लेकर आएगा इतना ही इतना यह बिलकुल मैंने आपको पहले बताया कि इन से जो भी जानकारी मिलिए उस पर भी हम लोग काम करने हैं और कोशिश करेंगी कि इस चेन को बेख के लिए झाल बखकी सारे जाक्त लागी जार्एं ये जार्एं के बागी जार्एं करें...